हेलो फ्रेंड्स, आगे के क्वेश्चंस में FIRST एंड FOLLOW का यूज हुआ है, इसलिए हम इस वीडियो में FIRST एंड FOLLOW को कैलकुलेट करना सीखेंगे। तो FIRST एंड FOLLOW हम सिर्फ वेरिएबल्स के लिए कैलकुलेट करते हैं और जब भी FIRST हमें कैलकुलेट करना होता है तो ग्रामर के प्रोडक्शन में हम लेफ्ट हैंड साइड वाले को देखते हैं और FOLLOW के लिए राइट हैंड साइड में। तो सपोज हमें ए का FIRST निकालना है तो इस वाले ए को देखेंगे, अगर ए का FOLLOW निकालना है तो इस वाले ए को, अगर बी का FIRST निकालना है तो इस वाले बी को देखेंगे और बी का FOLLOW निकालना है तो ये जो बीस हैं उनको देख के फाइंड करेंगे। और FIRST में एप्सिलॉन हो सकता है, FOLLOW में एप्सिलॉन नहीं हो सकता है। तो रूल्स देख लेते हैं हम FIRST एंड FOLLOW का पहले, उसके बाद हम क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। तो अगर कोई सीक्वेंस ऑफ टर्मिनल्स दिए हों तो उसका FIRST जो FIRST आइटम होता है वही होता है। तो यहाँ पे ए बी सी है तो ए बी सी का FIRST ए हो जाएगा, एक्स वाई जेड होता है तो उसका FIRST एक्स हो जाता। और सेकंड क्या है कि अगर कोई प्रोडक्शन इस फॉर्म में हो कि A gives A alpha, A यहाँ पे कोई भी टर्मिनल है, अल्फा कोई भी टर्मिनल या फिर नॉन टर्मिनल है, तो जो ये टर्मिनल होगा वही FIRST ऑफ ए होगा। तो इस तरीके से FIRST ऑफ ए हो जाएगा ये ए। थर्ड रूल है, अगर production A gives B alpha के फॉर्म में होता है, बी यहाँ पे वेरिएबल है, अल्फा टर्मिनल या फिर नॉन टर्मिनल है, और बी एप्सिलॉन को प्रोड्यूस नहीं करता है, तो जो बी का FIRST होगा वही ए का FIRST हो जाएगा। और इसके बाद वाला थर्ड जैसा ही है, बट यहाँ पे बी एप्सिलॉन को प्रोड्यूस कर रहा है डायरेक्टली या फिर indirectly, means B gives epsilon ऐसा हो सकता है, या फिर B gives C and C gives epsilon, इस तरीके से। तो ये डायरेक्टली है, ये इनडायरेक्टली है। तो अगर इस इनमें से किसी फॉर्म में ऐसा है तो हम सबसे पहले बी का FIRST लेंगे, उसमें उसको लिखेंगे, एप्सिलॉन को छोड़ के एप्सिलॉन नहीं लिखेंगे, खाली FIRST ऑफ बी लिखेंगे और उसके साथ हम FIRST ऑफ अल्फा लिख देंगे। तो ये कुछ रूल्स है FIRST के लिए। Now FOLLOw के रूल्स पे आते हैं। तो जो भी स्टार्टिंग सिंबल का जो FOLLOW होगा वो डॉलर होगा। यहाँ पे स्टार्टिंग सिंबल एस है, स्टार्टिंग सिंबल ग्रामर में कुछ भी हो सकता है, तो उसका जो FOLLOW होता है वो हमेशा डॉलर होता है। बट इसका एक कंडीशन है कि अगर starting symbol right hand side पे कहीं नहीं आया है तो उसका FOLLOW हमेशा डॉलर होगा। बट अगर starting symbol right hand side में आया है जैसे कि यहाँ पे, तो उसका जो FOLLOW होगा वो डॉलर होगा, डॉलर के साथ कुछ और भी हो सकता है। बट अगर राइट हैंड साइड पे अगर नहीं है स्टार्टिंग सिंबल तो वो हमेशा डॉलर ही रहेगा। Now second rule है कि अगर इस फॉर्म में है ए गिव्स अल्फा बी और एक्स, और एक्स जो है वो एप्सिलॉन को प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, तो जो FOLLOW ऑफ बी होगा वो एक्स का FIRST हो जाएगा। मीन्स जो भी FIRST ऑफ एक्स होगा वही FOLLOW ऑफ बी होगा। अगर प्रोडक्शन इस फॉर्म में है ए गिव्स अल्फा बी और हमें बी का FOLLOW निकालना है और बी के आगे कुछ भी नहीं है, तो बी का FOLLOW जो भी जो भी ए का FOLLOW है वही हो जाएगा बी का FOLLOW.
फोर्थ वाला सेकंड की तरह ही है, बट इसमें एक्स एप्सिलॉन को डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली प्रोड्यूस कर रहा है। तो जो FOLLOW ऑफ़ बी होगा वो FIRST ऑफ़ एक्स होगा और एप्सिलॉन हटा के FOLLOW ऑफ़ ए होगा। तो ये कुछ रूल्स हैं, हम क्वेश्चंस सॉल्व करते हैं इसके बाद। तो यहाँ पे प्रोडक्शन है। सबसे पहले हमें पता है कि जो वेरिएबल्स होते हैं सिर्फ उनका FIRST एंड FOLLOW फाइंड करते हैं। तो इस तरीके से ए एस और ए और बी यहाँ पे वेरिएबल्स हैं। तो सबसे पहले FIRST कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे एस के तीन प्रोडक्शन है, ये FIRST सेकंड और थर्ड, ये तीनों इस वाले से मैच कर रहे हैं कि अगर अगर कोई भी प्रोडक्शन हो उसका FIRST वाला जो आइटम है वो कोई टर्मिनल हो, जैसे यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है और यहाँ पे एप्सिलॉन है, तो इस वाले का जो FIRST होता है वही टर्मिनल हो जाता है। तो इस तरीके से इस वाले प्रोडक्शन के लिए ए हो जाएगा, इसके लिए बी हो जाएगा और इसके लिए एप्सिलॉन हो जाएगा। तो इस तरीके से एस का FIRST हो जाएगा ए बी और एप्सिलॉन। यहाँ पे ए गिव्स एस है, तो अगर प्रोडक्शन इस फॉर्म में होता है ए गिव्स बी, तो जो भी बी का FIRST होता है वही ए का FIRST होता है। तो यहाँ पे ए गिव्स एस है, तो जो भी एस का FIRST होगा वही ए का FIRST होगा। एस का FIRST हमें पता है ए बी एप्सिलॉन है। वैसे ही यहाँ पे प्रोडक्शन है बी गिव्स एस, तो यहाँ भी एस का जो FIRST होगा वही बी का FIRST होगा। इस तरीके से ए बी एप्सिलॉन बी का भी FIRST हो जाएगा। Now follow calculate करते हैं। तो स्टार्टिंग सिंबल के FOLLOW में हमेशा डॉलर रहता है, यहाँ पे एस राइट हैंड साइड में है तो डॉलर के अलावा भी कुछ और हो सकता है यहाँ पे। और एस जब भी हमें FOLLOW कैलकुलेट करना है राइट हैंड साइड में देखते हैं, तो राइट हैंड साइड में एस यहाँ पे और यहाँ पे है, तो ये वाला रूल यहाँ पे अप्लाई हो रहा है कि अगर जिसका FOLLOW हमें कैलकुलेट करना है उसके आगे कुछ नहीं है तो लेफ्ट हैंड साइड वाले का जो FOLLOW होता है वही इसका FOLLOW होता है। तो एस का जो FOLLOW होगा वो जो भी ए का FOLLOW है वही एस का FOLLOW होगा, बट ए का FOLLOW हमने अभी कैलकुलेट नहीं किया है तो इसलिए ए का पहले हम FOLLOW कैलकुलेट कर लेंगे, उसके बाद इसको एस के FOLLOW में पुट कर देंगे। तो ए के FOLLOW के लिए राइट हैंड साइड में देखेंगे तो ए हमारा यहाँ पे और यहाँ पे है, तो ये इस वाले रूल में आ जाएगा क्योंकि यहाँ इसके आगे तो टर्मिनल है, क्योंकि FOLLOW ऑफ बी जो है वो जो भी उसका नेक्स्ट होता है उसका FIRST होता है। तो यहाँ पे FOLLOW ऑफ ए है, जो भी इसका नेक्स्ट है उसका जो FIRST है वही इसका FOLLOW होगा। तो अगर इस वाले प्रोडक्शन में देखें स्मॉल बी और कैपिटल बी है, तो जो FIRST टर्मिनल है वही इसका FOLLOW होगा, तो ये हो जाएगा बी। और इस वाले प्रोडक्शन में ए के आगे ये है ए बी, तो इसका जो FIRST है ए, तो वो हो जाएगा इसका FOLLOW. तो ए का FOLLOW हो गया। एस के FOLLOW के लिए हमें ए का FOLLOW चाहिए था और ए का FOLLOW हमें मिल गया है, तो ये भी इसमें हम ऐड कर देंगे क्योंकि एस का FOLLOW है, जो भी ए का FOLLOW है वही एस का FOLLOW है इस वाले रूल से, लेकिन इसमें ये डॉलर भी है एक साथ में। नाउ बी का निकालेंगे हम FOLLOW, तो बी यहाँ पे है, तो हम देख सकते हैं कि अगर कोई भी वेरिएबल इसका FOLLOW निकालना हो उसके आगे कुछ नहीं है, तो जो भी इसका FOLLOW होता है वही इसका FOLLOW होता है। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड में एस है, तो जो भी एस का FOLLOW होगा वही बी का FOLLOW हो जाएगा।
तो यहाँ ये भी ए बी और डॉलर हो जाएगा। तो ये FIRST एंड FOLLOW है इस FIRST क्वेश्चन का। ना इसका FIRST एंड FOLLOW कैलकुलेट करते हैं। तो हम जो भी सिंपल वाला है पहले उसको फाइंड कर लेते हैं, उसके बाद कॉम्प्लिकेट वाले को करेंगे। तो सिंपल यहाँ पे सी का है, सी में एच है और एप्सिलॉन है, आ, दो प्रोडक्शन सही है, तो इसका FIRST सिंपली एच और एप्सिलॉन हो जाएगा क्योंकि ये इस फॉर्म में है, सी गिव्स एच है और सी गिव्स एप्सिलॉन है। तो सी का जो FIRST होगा वो जो भी इधर वाला है ये वाला, उसका जो FIRST टर्मिनल होता है वही होता है। तो यहाँ पे एच है, सिमिलरली यहाँ पे एप्सिलॉन है, तो इन दोनों का सी का FIRST हो जाएगा एच और एप्सिलॉन, वैसे ही बी का FIRST हो जाएगा जी और एप्सिलॉन। ए का हम FIRST निकालते हैं तो इसमें दो प्रोडक्शंस हैं, ए गिव्स डी ए है और ए गिव्स बी, बी और सी कैपिटल में है। तो यहाँ पे इस वाले के लिए ए का जो FIRST होगा, इसका जो FIRST टर्मिनल होगा वही होगा। तो इस तरीके से डी है तो डी हमारा आ जाएगा यहाँ पे। तो इस प्रोडक्शन का हमने कैलकुलेट कर लिया। अब हम ए गिव्स बी सी का कैलकुलेट करेंगे तो ये इस वाले फॉर्म में आ जाएगा। बी गिव्स एप्सिलॉन है, यस, क्योंकि यहाँ पे बी गिव्स एप्सिलॉन है। तो हम क्या करेंगे कि FIRST ऑफ बी लेंगे, उसके बाद एप्सिलॉन हटा के FIRST ऑफ अल्फा लेंगे। तो ये ये ऐसे है, ए गिव्स बी सी है तो FIRST ऑफ बी होगा, उसमें एप्सिलॉन ऐड नहीं करेंगे और साथ में FIRST ऑफ सी भी ऐड कर देंगे। तो FIRST ऑफ बी है जी और एप्सिलॉन, तो सिर्फ हम जी लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे एप्सिलॉन हमें ऐड नहीं करना है। उसके साथ में हमें FIRST ऑफ अल्फा भी लेते हैं जो उसके नेक्स्ट वाला है। तो यहाँ पे अल्फा सी है तो साथ में हम FIRST का सी लेंगे जो कि एच और एप्सिलॉन है। तो यहाँ पे एप्सिलॉन हम ऐड करेंगे, तो इस तरीके से ये ए का FIRST हो जाएगा। नाउ एस का FIRST निकालते हैं, तो इसके तीन प्रोडक्शंस हैं, जो भी ए का FIRST होगा वही एस का FIRST होगा। तो इस वाले प्रोडक्शन से ए वाला पूरा हम यहाँ पे लिख लेंगे। Now epsilon नहीं लिखेंगे क्योंकि ये इस फॉर्म में है, बी अल्फा के फॉर्म में है, मीन्स यहाँ पे अल्फा सी और बी दोनों है। तो ए के सारे हम लिख लेंगे डी जी एच, सिर्फ एप्सिलॉन नहीं लिखेंगे। तो ये सारा हो गया। लेकिन यहाँ पे एप्सिलॉन अगर होता है तो हम FIRST ऑफ उसके नेक्स्ट वाला भी लेते हैं। तो अब हम FIRST ऑफ सी भी लेंगे। सी में एच है और एप्सिलॉन है, यहाँ भी एप्सिलॉन है, तो सिर्फ हम एच वाला यहाँ पे लिखेंगे, लेकिन एच हमारे ऑलरेडी है यहाँ पे। नाउ इसका भी एप्सिलॉन है तो यहाँ भी एप्सिलॉन हम नहीं लिखेंगे। उसके बाद हम बी के लिए देखेंगे, तो बी का FIRST है जी और एप्सिलॉन, तो यहाँ पे जी ऑलरेडी एडेड है और एप्सिलॉन यहाँ पे ऐड हम यहाँ पे करेंगे। क्यों? क्योंकि ए सी बी तीनों एप्सिलॉन प्रोड्यूस कर रहे हैं तो एस भी एप्सिलॉन प्रोड्यूस करेगा, तो इस तरीके से एप्सिलॉन भी यहाँ पे आ जाएगा। नाउ सेकंड वाले प्रोडक्शन के लिए देखते हैं, तो जो भी सी का FIRST होगा वो इसका FIRST होगा। तो सी में एच और एप्सिलॉन है, तो एच हमने ऐड करना है जो कि ऑलरेडी है। एप्सिलॉन यहाँ पे ऐड नहीं करेंगे बट वो ऑलरेडी है ए की वजह से। और जब हम यहाँ पे एप्सिलॉन ऐड करेंगे तो ये इस फॉर्म में है कि अगर ये एप्सिलॉन हो जाएगा तो ये खत्म हो जाएगा। तो जो जो इस वाले का, जो नेक्स्ट वाले का FIRST होगा इसी फॉर्मेट में, ये ये अगर एप्सिलॉन है तो इसका जो FIRST होगा वो भी इसमें आता है। तो इस तरीके से ए भी आ जाएगा यहाँ, बी आ जाएगा यहाँ पे, क्योंकि ये बी है। सिमिलरली इसका हो गया, नेक्स्ट हम इसका देखते हैं। तो जो बी का FIRST होगा जी, और तो ये अगर हट जाएगा यहाँ पे एप्सिलॉन पुट करेंगे तो ए होगा। तो इस तरीके से ये FIRST ऑफ एस हो जाएगा। Now follow के लिए यहाँ पे एस राइट हैंड साइड में नहीं है कहीं भी, तो सिर्फ डॉलर होगा इसका FOLLOW और कुछ नहीं होगा। नाउ ए का FOLLOw कैलकुलेट करना है तो राइट हैंड साइड में देखेंगे तो राइट हैंड साइड में ए सिर्फ यहाँ पे है, तो ये वाले रूल से, इस वाले या फिर इस वाले रूल से जिसका भी आगे वाला कैलकुलेट करना होता है, मीन्स बी का FOLLOW कैलकुलेट करना होता है, तो जो आगे होता है उसका FIRST होता है। तो ए का हमें FOLLOw कैलकुलेट करना है तो सी का जो FIRST होगा वो ए का FOLLOw होगा। तो सी का FIRST है एच और यहाँ पे एप्सिलॉन भी है, मीन्स ये वाला फोर्थ वाला रूल रूल अप्लाई होगा। तो, तो उसके लिए क्या करते हैं हम कि इस बी के FOLLOw के लिए हम FIRST ऑफ एक्स तो लेते हैं, जो कि हम FIRST ऑफ जो सी है वो हम एच लिए हैं, एप्सिलॉन ऐड नहीं करते हैं अभी, जो कि हम ऐड नहीं किए हैं। उसके साथ में हम FOLLOw ऑफ ए लेंगे राइट हैंड साइड वाला। तो राइट हैंड साइड में क्या है कि एस है, तो इसका FOLLOw है डॉलर, तो ये भी हम ले लेंगे। नाउ ये एक्सटेंडेड फॉर्म में है क्योंकि यहाँ पे सी सी एप्सिलॉन है, तो एप्सिलॉन पुट करेंगे तो ये भी खत्म हो जाएगा। तो इस तरीके से ए का FOLLOw है वो बी का भी FIRST होगा, तो बी के FIRST में जी है तो जी भी आ जाएगा। तो इस तरीके से ये एच डॉलर और जी FOLLOw होगा ए का। बी का हमें FOLLOw निकालना है तो बी तीन जगह है, यहाँ पे है, यहाँ पे है और यहाँ पे है। तो यहाँ पे सिंपल है, इस वाले रूल से अगर इसके आगे कुछ नहीं है तो इसका FOLLOw इसका FOLLOw होता है, तो बी के आगे कुछ नहीं है तो एस का जो FOLLOw होगा वही इसका FOLLOw होगा। तो पहले तो हमारा डॉलर आ जाएगा। नाउ इस वाले बी के देखेंगे, बी के आगे जो है उसका जो FIRST होता है, इसके लिए बी के आगे जो है उसका जो FIRST होता है वही बी का FOLLOw होता है। तो बी के आगे ए है, स्मॉल ए, इस तरीके से ये हो जाएगा। तो ये दोनों प्रोडक्शन हो गए। नाउ यहाँ पे बी है तो जो सी का जो FIRST होगा वही होगा बी का FOLLOw. अगर सी एप्सिलॉन है तो ए का भी FOLLOw होगा बी का FOLLOw. तो पहले सी का FIRST देख लेते हैं। तो सी का FIRST में एच है रूल अप्लाई होगा क्योंकि एच और एप्सिलॉन दोनों हैं तो इसलिए हम जो ये लेफ़्ट हैंड साइड वाला है उसका भी FOLLOW ऐड करेंगे। तो लेफ़्ट हैंड साइड में ए है तो ए का भी FOLLOW ऐड कर देंगे सारा तो एच जी डॉलर एच है ही डॉलर है ही तो यहाँ पे जी हो जाएगा इस तरीके से। ना उसी के लिए फाइंड करता है। तो सी भी तीन जगह है, ये सी है, ये सी है और ये सी है। तो इस वाले के लिए अगर सी के आगे कुछ नहीं है तो लेफ़्ट हैंड साइड वाले का FOLLOW ही सी का FOLLOW होगा। तो ए का FOLLOW जो है एच डॉलर और जी ये पहले हो जाएगा साथ में, तो ये हो गया। नाउ यहाँ पे सी है तो सी के आगे है उसका FIRST, तो सी के आगे है ये और उसका FIRST है बी, तो बी भी हम ऐड कर देंगे, तो ये भी हो गया सी के लिए। अब हम इसके लिए देखते हैं तो सी का जो FOLLOW होगा वो बी का FIRST होगा। बी का FIRST में जी है जो कि ऑलरेडी एडेड है और एप्सिलॉन है तो यहाँ पे हम एस का भी FOLLO लेंगे जो कि डॉलर है, ऑलरेडी एडेड है, तो इस तरीके से ये हमारा FOLLO हो जाएगा। तो ऐसे हम FIRST एंड FOLLO कैलकुलेट करते हैं। थैंक्स.